हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय श्री राम, जय माता दी। कैसे हैं दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है दोस्तों, क्योंकि हनुमान जी का बहुत ज़रूरी संदेश है आपके लिए। कौन सी खुशखबरी आपको मिलने वाली है ये हनुमान जी अब आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो की शुरुआत करेंगे दोस्तों। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली और भी लेटेस्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। साथ ही वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट सेक्शन में जय श्री राम और राधे राधे जरूर लिखें। चलिए अब सबसे पहले शांत हो जाइए, रिलैक्स हो जाइए और दो पिल आपको दिखाई दे रहे होंगे, नंबर वन, नंबर टू, दोनों में से कोई एक पिल चूज करके ईश्वर से प्रे करिए कि इस वीडियो के माध्यम से हमें सही और स्पष्ट जानकारी मिल सके और हमारे माइंड के डाउट सारे क्लियर हो सके। तो चलिए दोस्तों, भगवान श्री राम का ध्यान करते हुए वीडियो की शुरुआत करेंगे। जय श्री राम। सबसे पहले नंबर की जो मूर्ति जिसने चूज़ करी है, नंबर वन हनुमान जी की मूर्ति अगर आपने चूज़ करी है पहले नंबर की, तो देख लेते हैं Tarot कार्ड आपके लिए क्या कह रहे हैं, क्या कुछ बता रहे हैं आपको। देखिए दोस्तों, Tarot कार्ड बता रहे हैं कि आप बहुत ही सिंपल इंसान हैं, बहुत ही समझदार इंसान हैं, आपकी ज़िंदगी में ज़्यादा ख्वाहिशें नहीं हैं, जो मिलता है आप उसी में खुश हो जाते हैं। यहाँ तक कि आपको अपने प-, आपके परिवार वालों से बहुत उम्मीदें हैं, लेकिन हर बार वो आपको गलत समझते हैं, कभी आप पर विश्वास नहीं करते हैं, आपसे ढंग से नहीं बोलते हैं, वो आपको, अ, बेकारा नकारा समझते हैं। इसी के साथ एक चीज़ और बता दें कि आपने ज़िंदगी में बहुत कुछ करने की कोशिश करी, बहुत कम उम्र में आपने संघर्ष करने की कोशिश करी, लेकिन अभी तक आपके हाथ कुछ नहीं लगा है। बहुत ज़्यादा कंडीशन आपकी डिफ़िकल्ट चल रही है, फाइनेंशियल कंडीशन आपकी ठीक नहीं है, हर तरफ से आप परेशान रहते हैं, बहुत ज़्यादा कर्जा अलग आपने ले रखा है। आप हनुमान जी के भक्त हैं, हनुमान जी को बहुत मानते हैं आप, उनसे जुड़े श्री राम जी को भी आप बहुत मानते हैं, साथ ही शनिदेव के भी आप भक्त हैं। इसके साथ एक चीज़ और बता दें दोस्तों कि एक दिव्य शक्ति है जिसका आपके ऊपर आशीर्वाद है, माता रानी है जिन्हें आप बहुत दिल से मानते हैं, उनका पूरा आशीर्वाद आपके ऊपर, वो शक्ति हमेशा आपके साथ है, कभी आपके साथ गलत नहीं होने देती। आपके सौम्य विचार जो है, आपके सकारात्मक विचार हैं जो आपको इस शक्ति से जोड़े हुए हैं। एक भोलापन है आपके अंदर, आप दिल में कभी कोई बात रखते नहीं हैं, हमेशा आप अपनी बातों को जाहिर कर देते हैं, जिस वजह से आप समाज में अपने परिवार में बुरे बन बैठे हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि कोई व्यक्ति आपको कुछ बोलता है आके, तो किसी के लिए बोल रहा है मान लीजिए, तो आप उस बात को हमेशा उस व्यक्ति के सामने रखते हैं कि तूने ऐसा क्यों करा, वो ऐसा बोल रहा था। तो उस जगह आप दोनों पक्ष से बुरे बन जाते हैं, लेकिन आप सुलह करवाने की कोशिश करते हैं, एक दूसरे को समझाने की कोशिश करते हैं। आपका हमेशा एक ही मकसद होता है कि सभी से अच्छे बोले, सब एक दूसरे में अच्छे से रहे। आप घर में हमेशा जोड़ने की, एकता बनाने की कोशिश करते हैं, लेकिन फिर भी एकता टूट जाती है और हमेशा जिम्मा आप ही के सिर आता है, जबकि आपकी ऐसी कोई मंशा नहीं होती है। आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो अपने परिवार को जोड़ने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। आप पैसों में ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं हैं, आप लालची नहीं हैं, आपको पैसे कमाने का ज़्यादा लोभ नहीं है। आप हमेशा अपनी ज़िंदगी में जो मिला है उसमें ही खुश रहते हैं। अब हनुमान जी आपके लिए एक ज़रूरी संदेश लेकर आए। वो कह रहे हैं कि अब बहुत जल्दी आपकी ज़िंदगी में खुशखबरी आने वाली है। जी हाँ, एक इंसान आपकी ज़िंदगी में आने वाला है जो अब आपको समझेगा, आप उससे अपने सारे दुख दर्द बांटेंगे और वही आपकी लाइफ में एक नया बदलाव लेकर आएगा। ये इंसान आपका क्लोज फ्रेंड, आपका सहकर्मी, सहपाठी या आपका लाइफ पार्टनर भी हो सकता है। बहुत दिनों से जो अड़चने चल रही थी आपकी मैरिड लाइफ में, वो भी दूर होने वाली है। साथ ही हनुमान जी का हर मंगलवार और शनिवार को आप हनुमान चालीसा का पाठ करें, इनका आशीर्वाद आपके साथ हमेशा बना रहेगा और बहुत जल्दी एक बड़ी खुशखबरी जो आपके दिल में काफ़ी दिनों से बंधी हुई थी, अब वो सामने आने वाली है। जो चाहते थे आप दिल से, वह पूरा होने वाला है। जो भी आपने अपने मन में कामना करके इस मूर्ति को चूज़ किया है, अब वो कामना आपकी पूरी होने वाली है। इसके साथ एक बात और ध्यान रखिएगा दोस्तों, कभी भी किसी पर भी विश्वास ना करें, किसी अनजान व्यक्ति पर विश्वास ना करें और विश्वास करने के बाद उसे अपने घर की बातें बिल्कुल ना बताएं। अपने घर की बातें किसी से शेयर ना करें, कोई की कोई भी व्यक्ति आपके घर की बातों में इंटरेस्टेड नहीं लेता, लेकिन अगर ले रहा है तो उस व्यक्ति को आपसे कुछ ना कुछ तो लेना देना है, कहीं ना कहीं वो आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश भी कर सकता है। और इसी के साथ एक बात और ध्यान रखिएगा ज़िंदगी में कि हमें अगर आगे बढ़ना है, हमें अगर लाइफ में कुछ करना है तो हमें हमेशा सकारात्मक बने रहना होगा। चाहे दुनिया कुछ भी बोले, समाज कुछ भी बोले, परिवार के लोग कुछ भी बोले, हमें सिर्फ पॉजिटिव बने रहना है, पॉजिटिव सोचना है। हनुमान जी को महीने में एक बार चोला मंगलवार के दिन या शनिवार के दिन ज़रूर चढ़वाएं। इससे आपके दिमाग में शांति बनी रहेगी, नकारात्मक विचार नहीं आएंगे। और मंगलवार या शनिवार जो भी आप करें, एक उपवास ज़रूर करें। उपवास नहीं कर सकते तो दोस्तों उनकी पूजा भी ज़रूर, पूजा ज़रूर करिएगा। इसी के साथ अगर आप चाहते हैं कि आपकी नौकरी लगे, नौकरी में अगर आपको दिक्कत आ रही है, फाइनेंशियल कंडीशन आपकी ठीक नहीं है, तो हर मंगलवार को चमेली या सरसों के तेल का दीपक हनुमान जी के मंदिर में जाके ज़रूर चढ़ाएं, आपकी सारी मनोकामनाएं जल्द पूरी होगी। सेकंड नंबर जिस किसी ने भी चूज़ करा है, सेकंड नंबर का पील या सेकंड नंबर के हनुमान जी जिस किसी ने भी चूज़ करे हैं, Tarot कार्ड बता रहे हैं दोस्तों आपके लिए कि आप बहुत ही रंगीन दुनिया के व्यक्ति है, बहुत ही खुशमिजाज इंसान है। आपको कपड़ों का, परफ्यूम्स का बहुत शौक़ है, आपको सजने धजने का बहुत शौक़ है, आपको अच्छे दिखने का बहुत शौक़ है। आप अपने आप में जब भी तैयार होते हैं एक अलग ही कॉन्फिडेंस लेवल आपका बढ़ जाता है। आप एक ऐसे इंसान हैं जिसे हर वक्त दिखावा करना बहुत अच्छा लगता है। बुरा मत मानिएगा दोस्तों, Tarot कार्ड ऐसा कह रहे हैं, है ना। तो इस चीज़ को अगर हम, अगर कोई हमारी आलोचना कर रहा है तो हमें उसे गलत वे में नहीं लेना, हमें उसे सुधारने की कोशिश करनी है। उन आलोचनाओं से हम अपनी ज़िंदगी में कुछ सीखेंगे। अगर आलोचना हमारे सामने नहीं होगी दोस्तों तो हम लाइफ में हर बार बुरा करते जाएंगे। दिखावा करने की आदत आपको छोड़नी होगी। लोगों से हर वक्त आप मजाक में कुछ ऐसी बातें बोल बैठते हैं कि उनका दिल दुखता है, वो नाराज़ हो जाते हैं आपसे। तो मजाक में भी कभी किसी से ऐसी बात ना बोलिए जिससे उनके दिल पर ठेस पहुंचे। देखिए, आप बहुत अच्छे इंसान हैं, आपके दिल में कोई मेल नहीं है, आपका दिल बहुत साफ है। और एक दिन ऐसा आएगा दोस्तों कि जो व्यक्ति आज आपके पीठ पीछे आपकी बुराई कर रहे हैं या कुछ गलत बातें बोलते हैं या अफवाहें फैलाते हैं, उनके मुंह पर एक दिन उनको जवाब मिलने वाला है, करारा तमाशा उनको मिलने वाला है, क्योंकि आपको एक खुशखबरी देने वाले हैं हनुमान जी। जी हाँ, हनुमान जी कह रहे हैं कि बहुत जल्दी ऐसा समय आने वाला है कि आप राजा की तरह गद्दी के सिंहासन पर बैठेंगे, नौकरी, बैंक बैलेंस, मकान, गाड़ी सब कुछ आपके पास होगा। सकारात्मक सोच रखें, पॉजिटिव बने, योगा मेडिटेशन करें, ध्यान करें, ये आपको ज़रूर पॉजिटिव रखने में मदद करेंगे। अच्छी किताबें पढ़िए, भगवान की पूजा करिए, रोज़ मंदिर जाइए। कम से कम एक जल का लोटा तो आपको शिवलिंग पर डेली चढ़ाना और एक जल का लोटा सूर्य नारायण भगवान को अर्पित करना है। इससे भी आपकी पॉजिटिविटी बढ़ेगी, आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा। एक बात और ध्यान रखिएगा दोस्तों, ज़िंदगी में दुनिया चाहे कुछ भी बोले, कुछ भी, एवरीथिंग, कुछ भी अगर बोले, लेकिन हमें हमारी सोच को सही रखना है। अगर कोई हमें गलत भी बोल रहा है तो हमें उसके लिए भी सही सोचना है। अगर हमारी सोच अच्छी होगी तो हमारे कर्म अच्छे होंगे, हमारे कर्म अच्छे होंगे तो हमारा भाग्य ऑटोमेटिक चमक जाएगा। अगर भाग्य को बदलना है तो सबसे पहले आपको अपनी सोच को बदलना होगा। सोच को बदल कर देखिए दोस्तों, घर पर कोई भी व्यक्ति आए उसे खाली हाथ बिल्कुल ना ना जाने दे, चाहे दुश्मन भी आपके घर क्यों ना आए, उससे आपको कितने ही गिले शिकवे क्यों ना हो, उसने आपके साथ कितना भी बुरा क्यों ना हो, लेकिन जब वो आपके घर आ रहा है तो उसका सम्मान करे।
इस तरह से सम्मान करें कि वो ईश्वर भी आपसे खुश हो जाए। कभी किसी का अपमान मत करिए, कभी किसी से ऐसी बात मत बोलिए कि उसके दिल पर ठेस पहुंच जाए, क्योंकि ये बातें आपके कर्मों में इंट्रेड होती है, आपके कर्मों में जा कर के जुड़ जाती है। और इन बातों से हमें बचना है, हमें अच्छे कर्म करना है, अच्छा संदेश लोगों को देना, अपने परिवार वालों के लिए हमें कुछ करके दिखाना है। बहुत जल्दी आपकी लाइफ में खुशखबरी आने वाली है दोस्तों। एक जॉब ऑफर लेटर आपको मिलने वाला है, कोई एग्ज़ाम आप क्लियर करने वाले हैं। घर के लड़ाई झगड़े बहुत जल्दी आपके द्वारा आ, सही होने वाला है, घर में कलह क्लेश नहीं होगा। अब अच्छा समय अब आएगा, फाइनेंशियल कंडीशन भी अब आपकी ठीक हो जाएगी। कहीं विवाह में अड़चने आ रही थी, अब वो भी दूर होने वाली है। बहुत अच्छा समय आने वाला है, बस अच्छा सोचिए। अगर कुछ गलत भी हो रहा है तो उसमें से भी कुछ अच्छाइयाँ ढूंढने की कोशिश करें, उसमें से भी कुछ सीख लेना है आपको, अगर कुछ बुरा भी हो रहा है तो। लेकिन अगर आप सिर्फ हार के बैठ जाएंगे कि यार मेरे साथ तो ये कर दिया भगवान ने, भगवान ने कुछ नहीं करा, जो हुआ आपके कर्मों और आपकी किस्मत की वजह से हुआ। तो हमारे कर्मों को हमें बदलना है, फटाफट सोच बदलिए, अच्छे कर्म करिए, सब कुछ अच्छा होगा। तो दोस्तों हमारी आज की वीडियो आपको कैसी लगी, पसंद आई हो लाइक करें, साथ ही कमेंट सेक्शन में जय माता दी जरूर लिखें। इसी के साथ चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली और भी लेटेस्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।